हेलो हाय एवरीवन, आज की क्लास में हम दो अंकों के गुणा सीखने वाले हैं। देखिएगा, पाँच तीय पंद्रह, ऐसे ही हम करेंगे चार को छः से चार छः के चौबीस। ओके, नेक्स्ट हम करेंगे चार को तीन से चार तीय बारह और पाँच को छः से पाँच छः के तीस। इन दोनों को हम जोड़ लें तो हमारे पास बनता है बयालीस। बयालीस को हम लिखेंगे इकाई का अंक छोड़ करके। क्या करेंगे, इकाई का अंक छोड़ करके लिखेंगे और इनको जोड़ देंगे। जोड़ने पर हमारे पास आ गया उन्नीस सौ चौवालीस, यही इसका आंसर हुआ। आइए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है अपना तियालीस को चौबीस से गुणा करना है, उसी प्रोसेस को फॉलो करेंगे। चार को दो से गुणा किया, चार दूनी आठ, दो अंकों के कर रहे हैं इसलिए हमें क्या करना होगा, दो अंक बनाने होंगे, उसके लिए हम आठ से पहले जीरो नोट करें। नेक्स्ट चार तीय बारह, ओके, फिर हम क्या करने वाले हैं, दो को तीन से करेंगे तो तीन दूनी छः, चार को चार से किया तो चार चौके सोलह, इन दोनों को जोड़े हम छः और सोलह को, क्या आ गया बाईस। बाईस को वैसे ही लिखेंगे हम इकाई का अंक छोड़ करके, और इन दोनों को हम जोड़ दे तो हमारे पास क्या आ गया एक हज़ार बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास छिहत्तर को गुणा करने वाले हैं सत्तानवे से। पहले सात को नौ से करेंगे, नौ सात तिरसठ, अब छः को सात से करें, छः सात बयालीस। ऐसे ही अब हम करें सातों सातों उनचास, प्लस करेंगे छः निम्मे चौवन, चौवन और उनचास को हम प्लस करें तो एक सौ तीन हुआ। एक सौ तीन को भी हम वैसे ही लिखेंगे इकाई का अंक छोड़ करके। ओके, इनका हम जोड़ करने वाले हैं, जोड़ करेंगे तो आपके पास आ जाएगा सात हजार तीन सौ बहत्तर। नेक्स्ट हम, ये आपका होमवर्क है, आप इनको ट्राई करना। नेक्स्ट हम देखते हैं तीन अंकों के गुणा। 211 को गुणा करना है 301 से। सबसे पहले हम इकाई के अंक को गुणा करेंगे, एक एकम एक, फिर एक को हम नेक्स्ट दहाई वाले अंक से गुणा कर देंगे। ओके, इन दोनों को क्रॉस करेंगे आपस में। ये आ चुका आपके पास, एक को हम जीरो के साथ जोड़ेंगे एक, ये हमने नोट किया। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम एक को गुणा करेंगे दो से, दो एकम दो, फिर हम करेंगे तीन को एक से तीन एकम तीन, और बीच वाले को कर देंगे हम एक को जीरो से, तो क्या आ जाएगा जीरो। इन तीनों अंकों को हम जोड़ लें तो क्या बना हमारे पास पाँच। ओके, उस पाँच को हम नोट कर देंगे यहाँ। नेक्स्ट स्टेप में क्या करने वाले हम, इन दोनों को क्रॉस Multiply कर लेंगे, तीन एकम तीन और दो को जीरो से किया जीरो, ये जोड़ने पर आ गया तीन, इसको भी नोट किया। लास्ट स्टेप है अपना, तीन को दो से गुणा कर देंगे छः।
नेक्स्ट हम गुणा करने वाले तीन सौ इक्कीस को पाँच सौ बत्तीस से। स्टेप आपको समझ में आ चुका है, इकाई के अंक को गुणा किया दो एकम दो। नेक्स्ट स्टेप में हम इनको गुणा करेंगे दो दूनी चार और तीन एकम तीन। जोड़ने पर क्या आ जाएगा हमारे पास सात, वो नोट किया हमने। नेक्स्ट क्या करेंगे हम, तीन को दो से तीन दूनी छः, पाँच एकम पाँच और दो को तीन से तीन दूनी छः, इन सबको हम जोड़ लें तो क्या आ जाएगा हमारे पास सत्रह। सत्रह में हम इकाई का अंक सात यहाँ लिखेंगे, एक जो है वो हासिल है। ओके, नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इन दो अंकों को गुणा करेंगे, तीन तिया नौ और पाँच दूनी दस, इन दोनों को जोड़ने से आ गया हमारे पास उन्नीस, एक हासिल थी तो क्या बना बीस। बीस का हम क्या नोट करेंगे, जीरो नोट कर देंगे और दो हमारे पास हासिल हो जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, पाँच तिया पंद्रह और दो अपने पास क्या है हासिल है, उससे बन जाएगा सत्रह, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। इस बार क्या है, आधार आपके पास दस, सौ और एक हज़ार हो, उस कंडीशन में कैसे करें। इसमें आधार क्या है, सौ है। इस प्रकार के गुणा को करने के लिए हम इकाई का अंक लिखें इसके सामने, इसमें इकाई का अंक नौ लिखा। अब हम क्या करें, इनको तिरछा, ठीक है, 105 में 9 को जोड़ें तो 114 होंगे और 109 में 5 को जोड़ें तो भी क्या होता है 114। इस वजह से 114 तो जो है हमारे पास एक संख्या आ चुकी है। ओके, उसको हम नोट कर देंगे इधर शुरुआत में 114। उसके बाद हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे इनका, पाँच नी में पैंतालीस। ओके, यही इस सवाल का क्या हो जाता है, आंसर हो जाता है। इजी सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है एक हज़ार छः को एक हज़ार चौदह से गुणा करना। इसमें आधार क्या है, एक हज़ार है, तो हमें तीन अंक लेने होंगे। ठीक है, पहले तो इसको वैसे ही करते हैं हम, इकाई का अंक छः और इसका कितना है चौदह। इसमें भी हम जोड़े एक सौ छः, एक हज़ार छः में हम चौदह को जोड़ें और तो क्या बनता है एक हज़ार बीस, ये तो सीधा से लिख दिया हमने। इधर हम गुणा करें चौदह को छः से, चौदह छक्के चौरासी, ये हम ऐसा कैसा नोट कर देंगे। नेक्स्ट चौदह को छः से गुणा करेंगे, चौदह छक्के चौरासी। आधार में तीन जीरो है, इस वजह से हम चौरासी से पहले एक जीरो लगा के तीन अंक बना देंगे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।